हेलो दोस्तों, मैं Pankaj Choudhary VTNurseHub में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं western Railway की न्यू वैकेंसी के बारे में। इस वैकेंसी के बारे में हम कंप्लीट जानेंगे, कब तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कब से फॉर्म स्टार्ट हैं, कितनी आपकी पोस्ट रहने वाली है और क्या आपकी सैलरी इसमें रहने वाली है। ये बात करते हैं हम western Railway जो कि office of medical director Jagjivan Ram hospital Mumbai central का ये वैकेंसी है। ये वैकेंसी है engagement of contract medical practitioners and paramedical staff on contract basis in J R H, यानी जगजीवन राम हॉस्पिटल मुंबई में है, जो कि आपको सेंट्रल मुंबई में है। इसकी वैकेंसी ये रहने वाली है। पैरामेडिकल स्टाफ की यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली है। अब देखते हैं, बात करते हैं पहले कि ये कब से आप क्या इसका परफॉर्मा है। In view COVID nineteen pandemic disease के दौरान आपको जगजीवन राम हॉस्पिटल में Mumbai central western railway will be conduct telephonic and WhatsApp interview, यानी कि इन्हें पहले ही कह दिया है कि इसको टेलीफोनिक या व्हाट्सअप इंटरव्यू के द्वारा आपका यहाँ पे क्या प्रोसेस, ये प्रोसेस रहने वाली है इंटरव्यू की व्हाट्सअप या टेलीफोन से। और आपको जो fill up the post of contract medical practitioners, G D M O specialist and paramedical category in group C on full time contract basis होगा। इन थ्री मंथ के लिए ये होगा। और covid isolation ward of Jagjivan railway, Jagjivan Ram railway hospital में आपको पोस्टेड किया जाएगा, यानी कोविड आइसोलेशन वार्ड्स में आपको कैंडिडेट को पोस्ट किया जाएगा। नेक्स्ट बात करूँ, the candidate may apply only online on our official website, यानी कि सीधी सीधी बात है कि इन्होंने साफ साफ कहा गया है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आप फिल करेंगे और अदर कोई भी चैनल यहाँ पे एप्लीकेशन का एक्सेप्ट नहीं होगा। इनकी वेबसाइट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या आपकी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। नेक्स्ट बात करूं डेट्स की, इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो dates of submission of online application is form अट्ठाईस चार बीस टू तीस चार दो हज़ार बीस, यानी कि बात करेंगे अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार बीस से बी तीस अप्रैल दो हज़ार बीस तक, यानी तीन दिन इनका एप्लीकेशन रहे का एक्सेप्टेशन रहने वाला है। और पोस्ट, पोस्ट से कोई एप्लीकेशन भेजेगा वो एक्सेप्ट नहीं करी जाएगी, इन्होंने पहले ही कह दिया है। और interview will be held through WhatsApp और टेलीफोन फ्रॉम एक पाँच दो हज़ार बीस, यानी एक मई दो हज़ार पाँच को इसका इंटरव्यू रहने वाला है। तो प्लीज़ कैंडिडेट जल्दी करिए आप इस वैकेंसी को फिल करने के लिए। देखते हैं किस किस की वैकेंसी यहाँ पे। जी डी एम ओ की तेरह वैकेंसीज हैं, C M P specialist intensivist physician anaesthetic यहाँ की ग्यारह वैकेंसी। बात करते हैं अपनी नर्सिंग की इंपॉर्टेंट, यानी कि नर्सिंग की वैकेंसी, नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की यहाँ पे पोस्ट रहेगी आपकी पैंतीस पोस्ट यहाँ पे रहने वाली हैं। अलग अलग कैटेगरी की बात करूँ तो आपकी एससी की यहाँ पे पाँच पोस्ट रहने वाली है, एसटी की दो, ओबीसी की नौ, ईडब्ल्यूएस की तीन एंड सोलह पोस्ट यहाँ पे जनरल की रहने वाली है। एज लिमिट की बात करी जाए तो 20 साल से 40 साल तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर आपकी एज इसके अंडर है। बात करें तो चवालीस हज़ार नौ सौ पर मंथ के साथ अलाउंस और दिया जाएगा अगर एप्लीकेबल है तो। नेक्स्ट बात करें लेब असिस्टेंट की पाँच पोस्ट, रेडियोग्राफर की पाँच, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की पाँच और ईसीजी टेक्नीशियन की दो पोस्ट यहाँ पे रहने वाली हैं। और इम्पोर्टेंट चीज़ों की बात करते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की आप देख लीजिए। बात करता हूँ मैं तो यहाँ पे स्पेशल स्टाफ नर्स की क्वालिफिकेशंस की, तो बात करता हूँ certificate as nurse, registered nurse and midwifery having pass three year course, यानी जीएनएम किया हुआ हो किसी भी midwifery from a school of nursing से या other institute recognise by Indian nursing council से हो, या आपने बीएससी नर्सिंग कर रही हो हो तो with experience of working in critical unit more than पंद्रह बेड्स, पंद्रह बेड से ऊपर आपने काम किया हुआ होना चाहिए क्रिटिकल यूनिट में, ठीक है। नेक्स्ट बात करूं, पंद्रह बेड हॉस्पिटल के नहीं है, ये पंद्रह बेड क्रिटिकल यूनिट के हैं जो कि पंद्रह बेड से ऊपर होना चाहिए। नेक्स्ट बात करें इसके इम्पोर्टेंट चीज़ों की, तो हम बात करते हैं यहाँ पे जो भी आपका रिजर्वेशन रहेगा as a caste as a Indian government के अकॉर्डिंग ही रहने वाला है। और बात करें तो retired railway government employee up to age of पैंसठ ईयर can also apply. अगर रिटायर्ड है कोई रेलवे का एम्प्लॉय तो वो पैंसठ साल तक अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट बात करें इंपॉर्टेंट चीज़ों की, तो committee candidate will experience will be given preference. अगर किसी कैंडिडेट के पास एक्सपीरियंस है तो उसको प्रीफर किया जाएगा, पहले उसे प्रीफर किया जाएगा। और बाकी आप टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट अगर इम्पोर्टेंट बात करूं तो आपका फॉर्म फिल करने का टाइप बता दूं तो आपकी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि आपको ये किन किन के साथ ये भेजना है। Relevant document, date of birth certificate या SSC board certificate, caste certificate. Next बात करूं इंडियन गवर्नमेंट का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, नो की स्टेट का है, ठीक है। अगर non creamy layer certificate in case of OBC, OBC candidate तो उसको नॉन क्रीमी लेयर, ओबीसी के कैंडिडेट के लिए क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर दो प्रकार के क्या होते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट होते हैं। नेक्स्ट बात करूं वर्किंग है कहीं तो वहाँ की एनओसी होनी चाहिए और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर वो लगाता है, एप्लीकेबल है। एकेडमिक एजुकेशन क्वालिफिकेशंस का वहाँ पे उसके पास मार्कशीट या सर्टिफिकेट होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन काउंसिल होनी चाहिए, आधार कार्ड उसके पास होना चाहिए। नेक्स्ट बात करूँ E-KARMIK की आप साइट पे आ जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अट्ठाईस चार दो हज़ार से। हाउ टू अप्लाई, अप्लाई की बात करें तो the candidate can only apply online on official website जो ई कार्मिक है and as well through the mobile on e Karmik B C T downloadable application available on Google Play Store, can also download the notification. यानी एप्लीकेशन के थ्रू भी आप ये फिल, यानी गूगल प्ले स्टोर पे आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी, इसकी फिल कर सकते हैं। एक बार डेट फिर से बता देता हूँ, अट्ठाईस चार दो हज़ार बीस से तीस चार दो हज़ार बीस के सत्रह बजे, यानी तीस चार के पाँच बजे तक ही आप अप्लाई कर सकते हैं। First the applicant has register himself herself by proving his basic detail and for which open link, यानी लिंक ओपन करेंगे और बाकी की चीज़ें करेंगे। पहले आप अप्लाई नाउ पे जाओगे, फिर अप्लाई फॉर टेम्प्रेरी फॉर्म पे जाओगे, फिर press button to consult notification to dash, फिर log in dashboard, register new user, फिर new user click here and फिर आपका combo box and enter your mobile number, फिर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगी, फिर एंटर ओटीपी करोगे आप। उसके बाद में एम्प्लॉय एडेड सक्सेसफुली, फिर लॉगिन पे जाओगे, लॉगिन डैशबोर्ड या register new, enter your register mobile number and press send OTP and receive OTP, can click login, application form will appear and fill up the detail filled carefully, then save draft button and the form will be saved temporarily. Again go through the detail filled by the carefully and press save final to complete final process submission your application. After successfully completion of the above process, you get reference number on screen and will be your get text message on registered mobile number. यानी कि आपके पास रेफरेंस नंबर या टेक्स्ट मैसेज आता है तभी आपका फॉर्म कंप्लीट माना जाएगा भरा हुआ। और please note down the reference number for further corresponding as well as for validation of purpose in interview. आपके रेफरेंस नंबर के दौरान ही दौरान आपको इंटरव्यू के दौरान चाहिए होंगे, वो आपको नोट डाउन कर लेने हैं। नेक्स्ट बात करूँ तो ये सैंपल दिखा रहा हूँ आपको एप्लीकेशन फॉर्म का, ये आपका सैंपल रहने वाला है। इसके तहत आपको फॉर्म को फिल करना है। ये आपका फॉर्म फिल का सैंपल है। नेक्स्ट ये लास्ट और ये लास्ट में आपके सिग्नेचर होने वाले हैं। थैंक यू दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। और अगर आप इस वीडियो पे आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो या इस चैनल पे अभी नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको पसंद आया हो तो। और अगर आप इस, इस वैकेंसी को अपने दोस्तों के पास शेयर करना चाहते हो तो प्लीज़ शेयर के बटन से शेयर कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों।